इस कार्बोर से मैं क्या बुराऊंगी डॉलाउस तो यहां पर मैं कुछ चीज़े निकाल रहे हूं जो डॉलास बनाने में हमें यूज होंगे इन गाइस मैंने रिसेंटली यह एक्रिलिक कलर खरीदा है तो हमें कुछ गलू और और भी सारी चीज़े चाहिए डॉलाउस बनाने में यहां पर मैं कट कर रही हूं मिस डॉलाउस का शेप दे रही हूं आपको भी शेप दे सकते हो वैसे मैंने काफी इजी सा चूस किया है मुझे लगा कि भाई मुझे कोई स्टेक हो गई मैंने कुछ गरत कर दिया वाट था तो मैंने कुछ इस तरहीए का शेप दिया है इसके पेपर पे कुछ ड्रॉ करके लगाऊंगी लाइक वाल पेपर की तरह तो यहां पर मैंने दो शीट लिए और यह मैं खुद के लिए नहीं बना रही हूं यह मैं अपी की बेटी के लिए बना रही हूं इससे पहले भी मैंने एक और उसके लिए बनाया था बट उसे अच्छा लगा तो इसने का कि मुझे दोस्रा बना के दो देख सकते हूं और आप कमेंट करके बताओ कि क्या आप अभी भी डॉल के साथ खेलते हो इसे मेरे पास अभी डॉल्स हैं बट मैंने बहुत महीने से खेला नहीं उनके साथ एक हो गया हमारा वाल पेपर डन और दोस्रे वाल यह देखो मोई मोई ग्लूई नहीं निकल रहा था तो यह भी हो चुका है डन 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 और मैं इसके बीच में लेयर टाइक का कुछ लगाऊंगी और यह चोड़ा सा कूड़े बट मैंने बाद में बड़ा सा लिया जिस वैसे उपर में इसका रूम हो जाए राइट में किच रात बहुत हो गई थी तो बहुत कमी चीज मैं इसमें बनाई हूँ और यह कबड समझ नहीं आ रहा कैसे दिखाऊ वीडियो में तो चलो अब इन सब को लगाते हैं तो यह मैंने कीचन पे लगाया इसे तो काफी चोटा सा यह क्यूब सा मीनी मीनी बहुत ही अच्छा लग पाइब को जड़ा आता इसको बिदा लगाया तो उपर में मैंने बैड लगाया जैसा कि मैंने आपको बतागी मैं कीचन रूम बना रही हूँ और यह गस्ट रूम यह सोफा है और यह फ्रेम चोटा सा क्यूट सा बहुत इसको मज़ाया भाई कलर करने में इसके लिए मना तो फाइनली इस दन बाई